अकू यहा है अकू का सूरजपुर गाव अकू के साथ दूसरे बच्चे खेलना पसंद नहीं करते क्योंकि अकू के पैर उसके शरीर से बहुत लंबे है सिर्फ सूरज, मुर्गी और चीडिया ही अकू के दोस्त है अकू अपना समय पिताजी के साथ मचली पकड़ने में बिताती है एक दिन सूरज, मुर्गी और चीडिया अकू से मिलने नहीं आए वह इंतजार करती रही इस तरह कई दिन बीत गए फिर उसने गावालों से सूरज, मुर्गी और चीडिया के बाए में पूछा किसी ने उसे कुछ नहीं बताया उद्दास होकर वह अपने घर के बाहर बैट गई तबी घर के अंदर से आवाज आई उसने अंदर जाकर देखा एक गोल गेंद ने उसकी साड़ी चट्मी गिरा दी थी वह उस गेंद को लेकर मैदान की तरफ भागी उसने अपनी लंगी टांगों से उससे आस्मान की तरफ जोरदार किक लगाए गेंद आस्मान ने काले बादलों से जाटकराई काले बादल दीरे दीरे छटने लगे बादलों के उस पार से पूरज फिर से निकलाया सबने फिर अको को बहुत धन्जे वाद दिया जालों के लादलों के लुटने खिर ऑगे जाटकर दिया जाटकराई झाल झाल